नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta UGC net विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत पीवाईक्यू सीरीज कर रहे हैं और इसमें हमने नवंबर 2017 में हुई जो परीक्षा थी उसके 20 प्रश्न कर लिए थे और आज हम इसका जो सेकंड पार्ट है वो करने जा रहे हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे प्रश्न नंबर 21 से लेकर के प्रश्न नंबर 40 तक। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर 21। इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना जीवनी नहीं है। कथेतर गद्य, गद्य अन्य जो गद्य विधाएं हैं, यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए, कलम का मजदूर, कलम का सिपाही, मेरी पत्नी और भेड़िया या फिर प्रेमचंद घर में। तो देखिए कौन सी रचना जीवनी नहीं है। तो कलम का जो मजदूर है, देखिए ये किसने लिखी थी? मदन गोपाल ने लिखी थी 1964 में। जबकि कलम का सिपाही जीवनी है, ये भी प्रेमचंद के जीवन पर आधारित है। ये कब लिखी थी? उन्नीस सौ बासठ में अमृत राय ने, ठीक है। जबकि मेरी पत्नी और भेड़िया, तो देखिए ये रचना किसकी है? ये है धर्मवीर की, और ये क्या है? ये दलित आत्मकथा है। तो जो डॉक्टर धर्मवीर थे वो क्या थे? वो दलित चिंतक थे, है ना। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए वो होगा विकल्प नंबर तीन, मेरी पत्नी और भेड़िया। तो ये क्या है? दलित आत्मकथा है। जबकि प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी के द्वारा लिखी गई उनकी जीवनी है, प्रेमचंद पर के जीवन पर आधारित। तो ये कब लिखा था इन्होंने? ये लिखा 1944 में। अगला प्रश्न देख लेते हैं। फणीश्वरनाथ रेणु के किस उपन्यास में पूर्वी पाकिस्तान से विस्थापित होकर बिहार के पूर्णिया जिले में आए हिंदू शरणार्थियों की दारुण कथा का चित्रण है? मैला आंचल, जुलूस, परती पर कथा या फिर कलंक मुक्ति। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा जुलूस। तो चलिए जुलूस में देख लेते हैं कि क्या चीज़ है। तो जुलूस 1965 में फणीश्वरनाथ रेणु के द्वारा लिखा गया उपन्यास है और इसी में क्या है, पूर्वी पाकिस्तान से विस्थापित होकर बिहार के पूर्णिया जिले में आए हिंदू शरणार्थियों की दारुण कथा कही गई है। और इन शरणार्थियों को सरकार ने पूर्णिया जिले के गोडियर गांव के निकट नबीनगर में बसाया है। इन शरणार्थियों में केंद्रीय पात्र पवित्रा मन, वचन और कर्म से पुनीत है, लेकिन उसकी निजी कथा और व्यथा अत्यंत करुण है। इस उपन्यास में रेणु जी का हृदय परिवर्तन का सिद्धांत साकार हुआ है। पवित्रा के शुद्ध सात्विक व्यक्तित्व से तालीबर गोड़ी जैसे अधम के भीतर भी देवत्व जाग जाता है। तो देखिए ये चीज़ है आपके जुलूस उपन्यास में। आगे अब हम देख लेते हैं जो फणीश्वरनाथ रेणु है उनके अन्य उपन्यास कौन सो कौन कौन से हैं। तो मैला आंचल इन्होंने लिखा, परती परिकथा उन्नीस सौ सत्तावन में, दीर्घतपा उन्नीस सौ तिरसठ। तो इन वाले उपन्यासों को भी आपने जरूर देखना है कि रेणु ने अन्य कौन कौन से उपन्यास लिखे हैं। बहुत बार ये इनके जो उपन्यास हैं वो कालक्रमानुसार पूछे जाते हैं।
तो मैला आंचल में देखिए पूर्णिया जिले के मेरीगंज गांव की कथा है, जबकि परती जो परी कथा इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में लिखा, इसमें पूर्णिया जिले के परानपुर गांव की कथा है। ठीक है, दीर्घतपा उन्नीस सौ तिरसठ में, इसमें भ्रष्ट व्यवस्था के बीच एक ईमानदार व्यक्ति के संघर्ष की कहानी है, है ना। जबकि जुलूस जो है उन्नीस सौ पैंसठ में, ये हमने अभी पढ़ भी लिया है ना कि इसमें क्या है, शरणार्थियों की समस्या है। कितने चौराहे बालक एवं मनमोहन को केंद्र में रखकर स्वाधीनता आंदोलन का चित्रण। तो कितने चौराहे बालक और मनमोहन, हो सकता है प्रश्न इस तरीके से पूछ लिया जाए कि मनमोहन को केंद्र में रखकर स्वाधीनता आंदोलन का चित्रण किस उपन्यास में किया गया है, तो यह है कितने चौराहे। ठीक है, पलटू बाबू रोड उन्नीस सौ उन्यासी, ये लिखा पूर्णिया जिले के एक बंगाली परिवार के चारित्रिक पतन को लेकर के, है ना। फिर जो इनका अधूरा उपन्यास है देखिए वो है राम रतन राय, उन्नीस सौ इकहत्तर में इसको इन्होंने लिखना प्रारंभ किया था, लेकिन इसको वो पूर्ण नहीं कर पाए। तो ये थे फणीश्वरनाथ रेणु के प्रमुख उपन्यास। अब हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर तेईसवां। अतएव दो बालुकापूर्ण कगारों के बीच में एक निर्मल स्रोतस्विनी का रहना आवश्यक है, यह कथन किसका है? चंद्रगुप्त, चाणक्य, सेल्यूकस या फिर राक्षस? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा चाणक्य, और चाणक्य ने ये बात कही थी सेल्यूकस के लिए। क्लियर है ना। आगे देख लीजिए, चंद्रगुप्त नाटक के चतुर्थ के अंत में, तो कौन से नाटक से ये ली गई है पंक्तियां देखिए, चंद्रगुप्त नाटक से, और कौन से अंक है, चतुर्थ, है ना। चाणक्य सेल्यूकस से कहता है, किंतु संधिपत्र स्वार्थों से प्रबल नहीं होते, हस्ताक्षर तलवारों को रोकने में असमर्थ प्रमाणित होंगे। तुम दोनों ही सम्राट हो, शस्त्र व्यवसायी हो, फिर भी संघर्ष हो जाना कोई आश्चर्य की बात न होगी। अतएव दो बालू का पूर्ण कगारों के बीच में एक निर्मल स्रोतस्विनी का रहना आवश्यक है। तो ये था इसका वर्णन इस प्रश्न का। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रश्न सुरेंद्र वर्मा के किस नाटक में आया है? तो देखिए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रश्न सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक, आठवां सर्ग, नायक खलनायक विदूषक या फिर शकुंतला की अंगूठी। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए आठवां सर्ग। तो आठवां सर्ग में ही क्या किया है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रश्न उठाया गया है। अब हम इसको थोड़ा सा विस्तार से जान लेते हैं कि आठवां सर्ग में क्या क्या चीजें हैं। आठवां सर्ग जो लिखा गया था देखिए उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है, सुरेंद्र वर्मा का नाटक है ये। और यह नाटक प्रथम बार, जो पहली बार कहाँ पर ये प्रकाशित हुआ था देखिए, हत्या शीर्षक से कथा पत्रिका में ये प्रकाशित हुआ था। जबकि आठवां सर्ग कालिदास के कुमार संभव महाकाव्य के आठवें सर्ग पर आधारित नाटक है। तो किस पर आधारित है ये देखिए, जो कालिदास थे उनके जो कुमार संभव महाकाव्य के आठवें सर्ग पर आधारित है ये। इसमें अश्लीलता और लेखक की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के प्रश्न को उठाया गया है। तो ये तो होगी बात आठवां सर्ग जो नाटक है उसके बारे में। अब हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर 25, रससूत्र विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादर्श निष्पत्ति किस ग्रंथ में आया है? तो देखिए जब भी हम काव्यशास्त्र के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहले भरत मुनि को ही पढ़ते हैं, और भरत मुनि ने ही ये बात कही है विभाव अनुभाव और व्यभिचारी भाव।
विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से ही क्या बनता है? रस की निष्पत्ति होती है। तो इसका कहने का मतलब यही है, विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव, संयोगाद रस निष्पत्ति, ठीक है ना। तो किसने ये बात कही थी? विकल्प नंबर दो, देखिए इसका सही उत्तर होगा नाट्यशास्त्र। तो इसमें ये कहा गया है नाट्यशास्त्र में विभावानुभाव, व्यभिचारी, संयोगाद रस निष्पत्ति। क्लियर है। फिर आता है उसके बाद, जहां बिना कारण के ही कार्य की संभावना व्यक्त की गई हो वहां कौन सा अलंकार होता है। तो देखिए अलंकारों की डेफिनेशंस पढ़ना बहुत जरूरी है, कुछ जो महत्वपूर्ण हैं उनके बारे में। अब इस तरीके से प्रश्न पूछे जाने लगे हैं, तो विस्तार से हम इस वाले प्रश्न को पढ़ेंगे जब हम अपना काव्यशास्त्र करेंगे, वहां पर इसको विस्तृत रूप से देखेंगे। यहाँ पर हम सिंपल देख लेते हैं कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो बिना कारण के ही कार्य की संभावना जहां पर व्यक्त होती है वहां पर होता है आपका विभावना अलंकार। अन्य अलंकारों के बारे में देख लेते हैं। विभावना तो हमने पहले ही कर लिया है। निदर्शना देख लेते हैं, जहां उपमेय और उपमान वाक्य और संबद्ध हो किंतु सादृश्य के आक्षेप के द्वारा उन्हें सुसंबद्ध रूप में उपस्थित करके उनकी संगति दिखाई जाए वहां निदर्शना अलंकार होता है। तो देखिए उपमेय, उपमान वाक्य और संबद्ध हो किंतु सादृश्य के आक्षेप के द्वारा उन्हें क्या होगा, सुसंबद्ध रूप में उपस्थित करके उनकी संगति दिखाई जाए वहां निदर्शन अलंकार होता है। असंगति, जहां कार्य और कारण में संगति ना हो, ठीक है, तो असंगति आसान है कि जहां संगति ना हो वहां असंगति हो जाएगा। फिर अर्थांतरन्यास, जहां किसी साधारण बात का विशेष बात से तथा विशेष बात का साधारण बात से समर्थन किया जाए, ठीक है ना। तो देखिए इसको किस तरीके से याद करना, एक का साधारण से विशेष, दूसरे विशेष से साधारण बात का समर्थन, तो वही है आपका अर्थांतरन्यास अलंकार। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रस का अव्यय नहीं है? भाव, विभाव, अनुभाव या फिर संचारी भाव। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि ये वाला प्रश्न पीछे वाले प्रश्न से मिलता जुलता है। तो ये रस का अवयव मतलब नहीं है। देखिए कहां से शुरू होता है ये, विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी, ठीक है ना। तो विभाव भी आता है, अनुभाव भी आता है और फिर आपका संचारी भाव भी आता है। व्यभिचारी भाव किसको कहा जाता है? संचारी भाव को ही कहा जाता है। तो इसलिए विकल्प नंबर एक इसमें नहीं होगा, यही इसका अवयव नहीं है। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा काव्य गुण नहीं है? श्लेष, माधुर्य, शक्ति या फिर समाधि। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर तीन, शक्ति। तो शक्ति क्या है? यही काव्य का गुण नहीं है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। काव्य की पूर्ण अनुभूति के लिए कल्पना का व्यापार कवि और श्रोता दोनों के लिए अनिवार्य है, उक्त कथन किस आचार्य का है? देखिए काव्य की पूर्ण अनुभूति के लिए कल्पना का व्यापार है ना, तो ये कहते हैं कि कवि और श्रोता दोनों के लिए क्या होता है, अनिवार्य होता है। शुक्ल जी हैं, नगेंद्र है, नंद दुलारे वाजपेयी या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो शुक्ल जी ने ये बात कही है। देखिए अपना जो इनका निबंध है रसात्मक बोध के विविध रूप। तो इसमें इन्होंने ये बात कही है, रसात्मक बोध के विविध रूप इनका एक निबंध है वहां पर। क्लियर है, विकल्प नंबर एक इसका सही होगा, आचार्य शुक्ल, है ना। फिर आता है प्रश्न नंबर तीसवां, अरस्तु द्वारा रचित पोइटिक्स नामक ग्रंथ में कितने अध्याय हैं? तो देखिए एरिस्टोटल से प्रश्न पूछा गया है, जो हमारा पाश्चात्य काव्यशास्त्र है या पाश्चात्य जो समीक्षक हैं, चिंतक हैं। तो पोइटिक्स इनकी रचना का नाम है, ये भी हमें क्लियर हो गया। और इसमें कितने अध्याय हैं, है ना, मतलब पाठ कितने हैं इसमें, 26, 25, 24 या फिर 23। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर एक, 26। तो इसमें कितने अध्याय हैं देखिए, 26 अध्याय हैं, है ना। अब देख लेते हैं हम कि अरस्तु की जो पोइटिक्स है 26 तो इसमें अध्याय हैं और पोइटिक्स के दो भाग हैं। तो पहले में नाटक और महाकाव्य पर विचार हुआ है, जबकि दूसरे में क्या हुआ है, सुखांत नाटक जो कॉमेडी तथा अन्य जो काव्य भेदों पर विचार किया गया है। तो ये थी अरस्तु के बारे में थोड़ी सी बातें कि अरस्तु ने पोइटिक्स में किन किन चीज़ों को वर्णित किया है या किन चीज़ों पर उन्होंने विचार किया है, कितने इसमें अध्याय हैं और कितने भाग हैं। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मार्क्सवादी सिद्धांत के अनुकूल नहीं है? तो देखिए मार्क्सवादी सिद्धांत ये भी बहुत जरूरी है, मार्क्सवादी चिंतक कौन है ये भी बहुत जरूरी है। तो मार्क्सवादी दर्शन का अनिवार्य घटक है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, या फिर मनुष्य के समस्त सामाजिक संबंध उसके उत्पादन संबंधों पर आधारित होते हैं। समाजवाद और साम्यवाद में आर्थिक तथा सामाजिक परिपक्वता में अंतर होता है। साम्यवादी व्यवस्था में भी राज्य तथा समस्त राजनीतिक और कानूनी ढांचे बने रहेंगे। तो पहले की जो तीन चीजें देखी, ये तीनों चीजें मार्क्सवाद के अनुकूल हैं। जो मार्क्सवाद है वो इन चीज़ों को मानता है। जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद होता है आपका, दूसरा सामाजिक संबंध और उसके उत्पादन संबंध पर आधारित होते हैं मनुष्य के जो सामाजिक संबंध होते हैं, ठीक है। फिर तीसरा आता है समाजवाद और साम्यवाद में आर्थिक तथा सामाजिक परिपक्वता में क्या होता है, अंतर होता है। जबकि जो चौथी चीज़ है देखिए, साम्यवादी व्यवस्था में भी राज्य तथा समस्त राजनीतिक और कानूनी ढांचे बने रहेंगे। तो ऐसा नहीं है, वो इस चीज़ को नहीं मानते हैं जो मार्क्सवादी हैं। तो यहाँ पर मार्क्सवादी जो आलोचक हैं हमारे, इससे एक प्रश्न जरूर बनता है कि कौन सा जो है मार्क्सवादी आलोचक है और कौन सा नहीं है। इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। तो आपने एक बार जितनी भी हमारी जो आलोचनाएं लगी हैं उनको पढ़ पढ़ डालना है कि कौन से आलोचक मार्क्सवादी हैं और कौन से नहीं है। यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना बनती है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसका संबंध उत्तर आधुनिकता से नहीं है? Jacques Derrida, Daniel Bell, Roland Barthes या फिर रेमंड विलियम्स। तो देखिए एक इनमें से ऐसा है जिसका संबंध उत्तराधुनिकता से नहीं है। जैक देरिदा है, डैनियल बेल भी है, रोलां बर्थ भी उत्तराधुनिकतावादी हैं, जबकि रेमंड विलियम्स हैं देखिए ये नहीं है, ये भी आपके कैसे हैं, ये भी मार्क्सवादी चिंतक ही हैं।
क्लियर है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार। तो देखिए इनका पूरा नाम क्या था? रेमंड हेनरी विलियम्स। इकतीस अगस्त 1921 को इनका जन्म हुआ, 26 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को इनकी मृत्यु हुई। तो ये क्या थे? एक वेल्च मार्क्सवादी सिद्धांतकार, अकादमिक, उपन्यासकार और आलोचक थे। न्यू लेफ्ट के भीतर और व्यापक संस्कृति में एक प्रभावशाली व्यक्ति थे। राजनीति, संस्कृति, जनसंचार माध्यम और साहित्य पर उनके लेखन ने संस्कृति और कला के मार्क्सवादी आलोचना में महत्वपूर्ण योगदान दिया। उनके काम ने सांस्कृतिक अध्ययन और सांस्कृतिक भौतिकवादी दृष्टिकोण के क्षेत्र की नींव रखी। तो ये तो होगी बात रेमंड हेनरी विलियम्स के बारे में कि ये आपके उत्तराधुनिकतावादी नहीं थे, जबकि मार्क्सवादी सिद्धांतकार, उपन्यासकार और आलोचक थे। क्लियर है? फिर आता है प्रश्न नंबर तैतीस, पीर भरो जिय धीर धरे नाही, कैसे रहे जल जाल के बांधे। तो उपयुक्त काव्य पंक्तियों में स्त्री की किस मनस्थिति का संकेत किया गया है? देखिए पीर भरो जिय धीर धरे नाही, तो पीर का मतलब क्या है? पीड़ा, है ना। भरो का मतलब ज्यादा है, जिय धीर धरे नहीं, धैर्य नहीं है वही उसमें, है ना। तो यहाँ पर सीधी सी बात क्या है? दुख की बात कही गई है। दुख अतिरेक मतलब दुख अतिरेक होगा यहाँ पर, दुख का अधिक्य, है ना। विकल्प नंबर एक इसमें सही होगा। दुख का कम होना तो नहीं है, पीड़ा में आनंद नहीं है और पीड़ा से मुक्ति का उपक्रम भी इसमें नहीं है। तो विकल्प नंबर एक सही उत्तर होगा। आगे है प्रश्न नंबर चौंतीस, तुलसीदास ने रामचरितमानस के किस कांड में कलयुग का वर्णन किया है? तो देखिए इससे मिलता जुलता एक प्रश्न हमने पहले भी कर लिया था, जब शायद जब से एनटीए ने इसको करवाया है कंडक्ट, वहां पर ये प्रश्न पूछा गया कि दो चार पंक्तियां दी हैं, चार में से आपने दो देखनी थी कि कौन सी नहीं है और कौन सी सही है। तो वहां पर इन्होंने लिखा था कि कलयुग में क्या है कि जो अज्ञानी पुरुष हैं या जो इस तरीके के मूर्ख व्यक्ति हैं वो क्या है, साधु सज्जन कहलाएंगे, तो वो बात सही है, ठीक है। तो वो किस में है? देखिए उत्तरकांड में ये बात इन्होंने कही है, ठीक है। तो कलयुग का वर्णन भी किस में है? उत्तरकांड में, वो विकल्प नंबर चार इसका सही होगा। तो आप एक बार उस वाले प्रश्न को या तो जो जून अठारह वाला, सॉरी जून उन्नीस वाला है या नवंबर या दिसंबर जो उन्नीस में हुआ है उसको आपने एक बार चेक कर लेना है, वहां पर ये प्रश्न आया हुआ है कि कलयुग का वर्णन उसमें है। क्लियर है? फिर आता है प्रश्न नंबर पैंतीसवां, देखिए स्नेह निर्जर बह गया है, रेत ज्यों तन रह गया है, उपरोक्त गीत किस कवि का है? तो देखिए ये वाली जो पंक्तियां हैं, ये जो गीत है, ये है देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। तो ये अणिमा जो इनका काव्य संग्रह है, देखिए यहाँ से इसको लिया गया है। और अणिमा इन्होंने कब लिखा था? उन्नीस सौ तैंतालीस में। तो विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, आत्मजयी की कथावस्तु निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो आत्मजयी, तो सबसे पहली बात तो ये है कि आत्मजयी जो रचना है वो किसकी है? यह है कुंवर नारायण की, है ना। तो ये किस पर आधारित है? यह है देखिए विकल्प नंबर दो इसका सही होगा, कठोपनिषद। तो इस पर यह आधारित है। आगे अब हम देख लेते हैं कि आत्मजयी में क्या चीज़ें हैं। तो उन्नीस सौ पैंसठ में लिखी गई है, कुंवर नारायण की प्रसिद्ध रचना कठोपनिषद के नचिकेता प्रसंग पर आधारित। तो कई बार इस तरीके से भी आता है कि कठिन कठोपनिषद के किस प्रसंग पर, तो नचिकेता प्रसंग पर आधारित प्रबंध काव्य है। इसमें वाजश्रवस जो वाजश्रवस एक प्रकार से ठहरे हुए मूल्यों के वाहक पीढ़ी का प्रतीक है, जो अपने सारे निर्णय को आने वाली पीढ़ियों पर लादना चाहता है। नचिकेता कुमार सारे आप्त सत्य के उत्तराधिकार और विवेकहीन निर्णय को अस्वीकार कर अपने विवेक और पीड़ा से सत्य की तलाश करने वाला और उसके लिए मृत्यु तक को वर्ण करने वाली प्रबुद्ध नई चेतना का प्रतीक है। तो ये बात हो गई आत्मजयी के बारे में, ठीक है। अब हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर सैंतीस, सूनी घाटी का सूरज उपन्यास के लेखक हैं श्रीलाल शुक्ल, नरेश मेहता, हिमांशु श्रीवास्तव या फिर शैलेश मटियानी। तो आपको बेहद सरल प्रश्न ये लगे लग रहे होंगे, लेकिन परीक्षा भवन में जब हम बैठते हैं तो वहाँ का जो प्रेशर होता है उसकी वजह से हम इस तरीके के प्रश्नों को गलत कर बैठते हैं, है ना। तो इसलिए बिल्कुल सोच समझ के हमने उत्तर देना है और जिन प्रश्नों के उत्तर हमें आते हैं उनको भी इत्मीनान से करना है। कई बार क्या कर देते हैं हम कि उत्सुकतावश हम जो है गलत टिक कर देते हैं, है ना, और जब हम लास्ट में देखते हैं कि हमने इस चीज़ को गलत किया हुआ है। तो देखिए सोनी घाटी का सूरज किसकी रचना है, किसका उपन्यास है ये? श्रीलाल शुक्ल का। श्रीलाल शुक्ल ने अन्य जो भी उपन्यास लिखे हैं देखिए, तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि इन्होंने कौन-कौन से उपन्यास लिखे हैं, तो वो भी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है देखिए अठतीसवां प्रश्न, काम और राम का द्वंद्व किस उपन्यास में चित्रित है? मानस का हंस, चित्रलेखा, खंजर नैन या फिर नाच्यो बहुत गोपाल। तो देखिए काम और राम का द्वंद्व किस उपन्यास में चित्रित है, तो ये आता है आपका विकल्प नंबर एक, देखिए मानस का हंस। तो इसमें इन्होंने क्या किया है, राम और काम या काम और राम के द्वंद्व की मार्मिक अभिव्यक्ति की है, ठीक है ना। तो किसका है ये उपन्यास मानस का हंस? ये है आपका अमृतलाल नागर का। तो अमृतलाल नागर के उपन्यासों को भी क्रम अनुसार पूछा जाता है, तो उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए कि मैं इस घर से ही अपने अंदर कुछ ऐसी चीज़ लेकर गई हूँ जो किसी भी स्थिति में मुझे स्वाभाविक नहीं रहने देती। आधे अधूरे नाटक के प्रस्तुत संवाद का संबंध किस पात्र से है? तो देखिए ये बात किसने कही है, ये कही है बड़ी लड़की ने। विकल्प नंबर एक इसका सही होगा, ठीक है। आधे अधूरे के जो पात्र हैं महेंद्र नाथ, सावित्री, है ना, बहुत महत्वपूर्ण है ये, इनको भी पूछा जाता है। तो इनकी पंक्तियां पूछी गई यहाँ देखिए, तो ये है बड़ी लड़की की, ठीक है। अब आता है आज का आखिरी प्रश्न, इसमें आया गया है कि कारवां किसका एकांकी संग्रह है। तो देखिए कारवां जो एकांकी संग्रह है, एक ही एकांकी संग्रह लिखा है, इसका जो सही उत्तर होगा देखिए भुवनेश्वर प्रसाद। तो इन्होंने एक ही एकांकी लिखा है कारवां, ठीक है। तो कारवां एकांकी संग्रह किसका है? ये है भुवनेश्वर प्रसाद का। तो ये थे दोस्तों आज के 20 प्रश्न। अगर आपको इन 20 प्रश्नों में कुछ एक डाउट्स हैं या कुछ एक त्रुटि मुझसे हो गई है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक मुझसे कह सकते हैं और अपने सुझाव भी हमारे साथ साझा कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।